नमस्कार दोस्तों, मैं prabhat tiwari स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल prabhat tiwari study iq पे। रेलवे ग्रुप डी यूट्यूब के इतिहास का सबसे बड़ा सर्वे पहली वीडियो मेरी है कट ऑफ को लेकर, क्योंकि मैंने पूरे तरीके से कट ऑफ का एनालिसिस किया और जिन बच्चों का भी 40-45 नंबर यानी 35 मार्क्स भी बन रहे हैं तो कौन से वो बच्चे हैं जो सेफ हैं और उनका सिलेक्शन रेलवे ग्रुप डी में हो जाएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि 5 लाख से अधिक कमेंट्स का सर्वे आ चुका है चैनल्स पर। तो चलिए सबसे पहले यहां पर देख लीजिए, हमने दोस्तों जो सर्वे कराया है उस सर्वे में जो मैक्सिमम स्टूडेंट हैं वो कितने में आ रहे हैं, 60 से 70 के, अ, करीब उनका अटेम्प्ट है। बाकी रॉन्ग क्वेश्चन भी कितने किए हैं सारी जानकारी आप लोगों को मिलेगी। बस एक काम करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और प्लीज यार अपना मार्क्स कमेंट सेक्शन में जरूर लिख देना, कितने आपने अटेम्प्ट किए हैं और कितने मार्क्स आपके बन रहे हैं। प्लीज आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है, सब्सक्राइब मत करना, लेकिन हाँ मार्क्स जरूर लिख देना, क्योंकि हम चाहते हैं कि हम आपके लिए एक्यूरेसी बेहतर कर सके। मान के चलिए कुछ भी इस वीडियो में छूट जाता है तो आप लोग का जो फीडबैक है वो मैं दिखा सकूं, आप लोग को सच्चाई से रूबरू करा सकूं। चलिए सबसे पहले दोस्तों बताना चाहता हूं, इस बार के जो एग्जाम कंडक्ट कराए जा रहे हैं, जो इसमें प्रेजेंटेशन है, इसमें 45 से लेकर 50 के करीब आप लोगों की प्रेजेंटेशन है, ठीक है। कहने का मतलब है ओवरऑल 50 से भी कम आप लोगों की प्रेजेंटेशन है जो आप लोगों का एग्जाम कंडक्ट कराया जा रहा है। दूसरी बात, यहां पर बच्चों बहुत सारे अभ्यर्थी जो है दूर दराज के क्षेत्रों में कहीं जॉब कर रहे थे, वो एग्जाम में उतना अपना टाइम नहीं दे पाए हैं। तो क्या कर रहे हैं, 60 टू 65, ये कहिए 80 टू 90 परसेंट, 60 टू 65 अभ्यर्थी करके आ रहे हैं, 60 से 65 क्वेश्चन करके आ रहे हैं, जिसमें से 20 से 25 क्वेश्चन आराम से उनका गलत हो जा रहा है, मैथ, रीजनिंग और जीके, जीएस और साइंस को मिला करके। तो ओवरऑल दोस्तों जो हमने एनालिसिस किया है, मैक्सिमम जो अभ्यर्थी है 50 से लेकर 50 से 55 के बीच में दोस्तों सही कर रहे हैं। इसमें से दोस्तों माइनस मार्किंग है, तो 45 से लेकर 50 के करीब दोस्तों ये कह सकते हैं 80% अभ्यर्थी आ रहे हैं जिनका 45 से 50 के करीब मार्क्स बन रहा है। अब यहां पर दोस्तों कट ऑफ की बात कर लेते हैं। अगर आप जनरल कैंडिडेट हो, अगर आपके 45 से लेकर, ध्यान देना 45 से लेकर 50 के बीच में मार्क्स बन रहे हैं तो बिल्कुल सेफ है। ओबीसी है तो आपका 42 से लेकर के 45 के लिए अगर मार्क्स बने तो बिल्कुल आप बुला लिए जाएंगे दोस्तों डीबी के लिए, ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप बुला लिए जाएंगे। और भैया अगर ईडब्ल्यूएस हो, ईडब्ल्यूएस वालों भैया अगर आप 33% भी करके आ गए तो बिल्कुल कोई सिलेक्शन रोक नहीं हो सकता, क्योंकि 3 लाख के करीब फॉर्म पड़े गए थे, 50% अन-, उपस्थिति है तो लगभग 1.5 लाख के करीब बच्चे हैं। और इनमें से भी बच्चों बहुत सारे अभ्यर्थी जो तैयारी नहीं किए हैं, आप लोगों का जो कंपटीशन है 1 लाख बच्चों में है, ठीक है। तो अगर ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं 35 मार्क्स भी आ रहे हैं, सबसे कम कट ऑफ रहेगी तो एससी से भी कम आपकी ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ इस बार जाने वाली है। एससी से बिलोंग करते हैं तो आपका 40 के करीब अगर मार्क्स आ रहे हैं तो बिल्कुल आपका सिलेक्शन हो जाएगा। एसटी से बिलोंग करते हैं तो 33 के करीब आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। अब ये मत कहना कि सर कट ऑफ कम है दोस्तों, देखिए यूट्यूब पर चाहे जो बताए, लेकिन मैं पूरी ये कहता हूँ रियलिटी जान रहा हूँ कि कितने अभ्यर्थी क्वेश्चन करके आ रहे हैं और बहुत ही हार्ड बनाया जा रहा है हर शिफ्टों का आपका एग्जाम। जितने भी मार्क्स हो कमेंट सेक्शन में मेंशन करना। जय हिंद, जय भारत।